रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम ब्रीफ इंट्रोडक्शन करेंगे chapter number three Why Boys Fail in College. Herbert E Hawkes ने ये चैप्टर लिखा है और हर्बर्ट ई हॉक्स जो था मैथमेटिशियन था, author of several algebra text, और ये सेवरल अलजबरा टेक्स्ट का मुसन्निफ भी था। Remained professor of mathematics 1910 to 1917 at Columbia, और कोलंबिया में ये 1910 से लेकर 1917 तक मैथमेटिक्स का प्रोफेसर रहा। He became acting dean in 1917 और उसी कॉलेज में 1917 में इसे एक्टिंग हेड बना दिया गया। A year later he became permanent dean और एक साल बाद ये उसी कॉलेज में परमानेंट डीन बन गया। And remained dean of college till his death in 1943 और 1943 तक 1943 तक ये वहाँ पे कॉलेज डीन रहा अपनी मौत तक। यानी 1943 में ये उस कॉलेज में डीन ही था जब इसकी वफात हुई। तो स्टूडेंट हमें पता चल गया कि हर्बर्ट ई हॉक्स जो था वो मैथमेटिशियन था, उसने दस साल, सात साल तक प्रोफेसर के तौर पे, मैथमेटिक्स के प्रोफेसर के तौर पे काम किया। उसके बाद ये डीन बना, पहले एक्टिंग डीन बना और फिर इसे एक साल बाद परमानेंट डीन बना दिया गया। और ये तकरीबन 26 साल तक जो है वो वहाँ पे डीन के तौर पर काम करता रहा। तो स्टूडेंट ये नीचे देखें, अगर आपको नजर आ रहा है बॉक्स में, तो वहाँ पे लिखा हुआ है डीन होता कौन है, डीन का काम क्या होता है, डीन क्या करता है जी, जॉब क्या है डीन की। He must have diagnostic ability, इसके अंदर तशखीस की सलाहियत होती है, ये तशखीस कर सकता है, यानी स्टूडेंट को ये जांच सकता है, उनके मसाइल को जांच सकता है, मसाइल को समझकर उनकी मदद कर सकता है, नाकाम होने से उन्हें बचा सकता है। अगर स्टेटमेंट पढ़ें, he should save them from failure through their foolishness, sickness and sin. बेवकूफ़ियों की वजह से, बीमारी की वजह से और उनकी गलत कारियों की वजह से स्टूडेंट को नाकाम होने से बचाने के लिए ये अपना किरदार अदा कर सकता है, ये स्टूडेंट की मदद कर सकता है। तो स्टूडेंट जाहिर बात है यहाँ पे ये उनको डायग्नोज कर सकता है, उनकी सलाहियत इसके अंदर पाई जाती है डायग्नोज करने की, तशखीस करने की, स्टूडेंट को किन किन मसाइल का सामना होता है, स्टूडेंट नाकाम क्यों होते हैं। इस चैप्टर का अगर हम नेम देखें तो उसमें भी हमें पता चल जाएगा Why Boys Fail in College, के लड़के कॉलेज में नाकाम क्यों होते हैं। तो अब हम देखेंगे कि कौन कौन से लड़के हैं, इनकी कौन सी क्लासेस हैं जो नाकाम होती हैं अकॉर्डिंग टू एच ई हॉक्स के। टू क्लासेस ऑफ बॉयज, लड़कों की दो किस्में हैं, स्टूडेंट की दो किस्में हैं जो कॉलेज में नाकाम हो जाती हैं। ये दोनों ही जब कॉलेज में पहुंचते हैं तो दोनों ही किस्में जो हैं, दोनों ही क्लासेस जो हैं वो बच्चों की नाकाम हो जाती हैं। एक तो वो classes those who do not try, वो स्टूडेंट जो कोशिश ही नहीं करते, और दूसरी क्लास है इनकी those who try, वो जो कोशिश करते हैं लेकिन कोशिश करने के बावजूद वो नाकाम हो जाते हैं। Those who do not try, कौन है वो लोग जो, कौन है वो स्टूडेंट जो ट्राई ही नहीं करते। पहली है उसकी स्टूडेंट्स हैविंग नर्वस हैबिट्स, वो स्टूडेंट जिनमें नर्वस हैबिट पाई जाती है, बेचैनी की आदत पाई जाती है, वो स्टूडेंट जो है वो ट्राई ही नहीं करते। नर्वस हैबिट होती है यानी वो एक जगह पे बैठ नहीं सकते, चैन के साथ बैठकर वो स्टडी नहीं कर सकते, यानी स्टडी करते हुए उन्हें मुख्तलिफ किस्म के काम याद आते हैं या फिर उन्हीं कामों में वो अपना वक्त ज़ाया कर लेते हैं। तो दिखने में वो लग रहा होता है कि वो काम कर रहे हैं लेकिन हकीकत में वो काम नहीं करते, हालांकि उनमें काम करने की सलाहियत होती है। और दूसरी काइंड है मिस्टेकन एम्बिशन, जो गलत मकसद चूज कर लेते हैं, यानी पेरेंट्स अगर बच्चे को डॉक्टर बनाना चाहते हैं तो शायद बच्चा डॉक्टर बनने की सलाहियत ही नहीं रखता, या अगर सलाहियत रखता है तो वो डॉक्टर बनना ही नहीं चाहता। तो जब ऐसी सूरत में बच्चे को फोर्स कर दिया जाएगा तो वो कहलाएगा मिस्टेकन एम्बिशन। उसके बाद है bright students. Bright student over confident students, यानी वो स्टूडेंट जो बहुत ज्यादा आसानी के साथ मैट्रिक में अच्छे मार्क्स ले लेते हैं, तो जब वो इंटर में आते हैं तो उनका ख्याल होता है कि वो यहां पे भी उतनी ही आसानी के साथ पास कर लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता और वो नाकाम हो जाते हैं। ये वो स्टूडेंट हैं जिन्हें अपनी सलाहियत पर बहुत ज्यादा नाज होता है। उसके बाद है लेजी ब्लफर्स। लेजी ब्लफर्स वो स्टूडेंट हैं जो कॉलेज में आते तो हैं लेकिन उनका मकसद पढ़ना या स्टडीज नहीं होता, वो जस्ट फन के लिए, इंजॉयमेंट के लिए आते हैं और उनका जिंदगी में कोई खास मकसद एज it is होता नहीं है। और दूसरे हैं those who try. अगर दूसरी साइड पे आप देखें बॉक्स में तो वो लोग जो कोशिश करते हैं वो कौन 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 से हैं जो कोशिश करने के बावजूद नाकाम हो जाते हैं।
पहली है जी students having poor health and poor physical and mental health. वो स्टूडेंट जो फिजिकली और मेंटली फिट नहीं होते, यानी उन्हें लग रहा होता है कि वो सेहतमंद हैं, लेकिन वो किसी ना किसी बीमारी में मुब्तला होते हैं, जिसकी वजह से वो अपनी स्टडीज को पूरी तवज्जो नहीं दे पाते और वो नाकाम हो जाते हैं। यानी लगता तो यूँ है कि जैसे वो पूरी मेहनत कर रहा है और वो कोशिश भी कर रहा है और वो कोशिश करता भी है, लेकिन सबसे बड़ी रुकावट जो होती है वो उसकी पुअर हेल्थ होती है, जो उसे काम करने नहीं देती। और जो ट्राई करते हैं लेकिन नाकाम हो जाते हैं, वो उनमें दूसरी टाइप है फाइनेंशियल प्रेशर, माली दबाव। यानी बहुत से पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो बच्चों को ये कह देते हैं आफ्टर स्कूल कि जाओ कॉलेज में पढ़ो, पढ़ो भी और कमाओ भी, यानी हम आपसे नहीं मांगेंगे, आप हमसे पैसे ना मांगना। तो यानी उन्हें अपने स्टडी के अखराजात जो हैं वो उन्हें खुद बर्दाश्त करने होते हैं। तो उस स्टडीज़ के अखराजात को पूरा करने के लिए उन्हें काम करना पड़ता है, छः छः घंटे आठ आठ घंटे उन्हें काम करना पड़ता है और उस काम करने की वजह से वो अपनी सेहत भी बिगाड़ बैठते हैं और अपनी तालीम भी। And they get poor health and they get poor studies, यानी ना तो उन्हें अच्छी सेहत बचती है और इवन के उन्हें उसके लिए अपना खून तक बेचना पड़ता है। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको यहाँ पे बात समझ में आ गई कि कुछ तो वो हैं जो ट्राई करते हैं और कामयाब नहीं होते और कुछ वो हैं जो ट्राई ही नहीं करते। तो इनकी टाइप्स आप लोगों ने अच्छी तरह याद रख लेनी है और अभी हम इनके आगे डिटेल में देखेंगे। जी, पहली टाइप है बच्चों की जो कोशिश ही नहीं करते और वो नाकाम हो जाते हैं। स्टूडेंट्स हैविंग नर्वस हैबिट्स, यानी वो स्टूडेंट्स जिनमें नर्वस हैबिट पाई जाती है वो स्टूडेंट। अब हम देखेंगे कि इनमें प्रॉब्लम्स क्या हैं और उनके सोल्यूशन क्या हैं। नर्वस हैबिट्स वालों में प्रॉब्लम ये है कि can't sit and study properly, कि वो एक जगह पर बैठ नहीं सकते और स्टडी नहीं कर सकते। यानी उनके लिए एक जगह पर बैठना और बैठकर स्टडी करना जो है मुश्किल काम होता है। हाँ, वो बैठते ज़रूर हैं, वो पढ़ने के लिए बुक ज़रूर खोलते हैं, लेकिन they can not concentrate on their study, लेकिन वो अपनी पढ़ाई पर तवज्जो नहीं दे पाते।
फॉर एग्जाम्पल तो इसमें एच ई हॉक्स ने लिखा है, वो कहता है कि जब स्टूडेंट नर्वस हैबिट वाला स्टूडेंट जब बैठता है, जब वो किताब खोलता है तो उसे और काम याद आ जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल वो बताता है कि अगर स्टूडेंट बैठ पढ़ने बैठा है तो उसे याद आता है कि उसे पेंसिल अपनी शार्प कर लेनी चाहिए। तो जब वो एक पेंसिल शार्प करता है तो फिर उसके जहन में ख्याल आता है कि क्यों ना मुझे तमाम पेंसिल्स को शार्प कर लेना चाहिए। तो होता क्या है, वो बेसिकली उसके अंदर पाई जाने वाली बेचैनी है जो उसको काम नहीं करने देती और उसको दीगर कामों में उलझाए रखती है। यानी कभी एक पेंसिल, कभी दूसरी पेंसिल और कभी तमाम पेंसिल्स, और कभी जिस तरह आज के दौर में, आज के मॉडर्न दौर में जो है वो नर्वस हैबिट्स जो है वो चेंज हो गई हैं। अब कोई मोबाइल पे टेक्स्ट देखना, मोबाइल को यूज़ करना, मोबाइल को चार्जिंग पे लगाना, ईटीसी डिफरेंट किस्म के काम है जिसमें जो है वो स्टूडेंट अपने वक्त को ज़ाया कर देता है। लास्ट में देखेंगे तो आपको नजर आएगा waste time in useless activities, यानी ख्वाम ख्वाह में पे, बुक के पेज टर्न करते रहना, पूरी बुक को देख लेना, ठीक है, और बुक के कवर को देख लेना, वहां पे पाई जाने वाली किसी और बुक में पाई जाने वाली किसी कहानी को पढ़ लेना। तो ये सारे के सारे काम क्या हैं, वो टाइम वेस्टिंग में आ जाते हैं। तो ये स्टूडेंट नर्वस हैबिट वाले स्टूडेंट कौन है? जो एक जगह पे बैठ नहीं सकते, बैठ जाएं तो पढ़ नहीं सकते, पढ़ने बैठ जाएं तो उस पर फोकस नहीं कर सकते, कंसंट्रेट नहीं कर सकते, और डिफरेंट कामों में बेकार किस्म की एक्टिविटीज में ये अपना वक्त ज़ाया कर देते हैं। हाँ, सोल्यूशन क्या है? अगर सोल्यूशन वाले बॉक्स में देखें, we can only point out the problem. हम कर क्या सकते हैं? हम सिर्फ मसले को, हम सिर्फ प्रॉब्लम को हाईलाइट कर सकते हैं। हम सिर्फ बच्चे को उसका मसला बता सकते हैं कि जनाब आप में नर्वस हैबिट्स पाई जाती हैं, आप अपनी पढ़ाई पर तवज्जो नहीं कर पाते। और याद रखिए, नर्वस हैबिट्स वाला स्टूडेंट सलाहियत रखता है काम करने की, उसके अंदर एबिलिटी होती है, लेकिन नर्वस हैबिट की वजह से वो काम पर फोकस नहीं कर पाता। हाँ, हम तो सिर्फ बता सकते हैं, करना क्या है और इसने हल क्या करना है, उसने अपने अंदर कल्टीवेट करना है, स्टूडेंट को अपने अंदर पैदा करना है बैलेंस, तवाज़न एंड डिसिप्लिन और नज्म ज़ब्त। यानी हमारा काम सिर्फ बताना है। ये एच ई हॉक्स कहता है कि हम सिर्फ बता सकते हैं, बाकी स्टूडेंट ने अपने अंदर डिसिप्लिन क्रिएट करना है, स्टूडेंट ने अपने अंदर तवाज़न पैदा करना है। उस तवाज़न और डिसिप्लिन की मदद से स्टूडेंट कामयाब हो सकता है। और ये काम कर कौन सकता है? फ़कत स्टूडेंट खुद कर सकता है। वो लड़का जिसमें नर्वस हैबिट पाई जाती है, ये काम सिर्फ वही कर सकता है, कोई और उसकी जगह पर कर नहीं सकता। बाकियों का जो काम है वो जस्ट उसको बता देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नेक्स्ट है जी हमारे पास मिस्टेकन एम्बिशन। मिस्टेकन एम्बिशन क्या है? मिस्टेकन एम्बिशन वालदैन की अपने बच्चों को वो बनाने की ख्वाहिश जिसकी वो सलाहियत ही नहीं रखते, जिसके वो अहल ही नहीं होते, या यूं कह लें कि वो बनना ही नहीं चाहते। यानी पहली बात, पहली तो बात ये है कि वो बनने के अहल ही नहीं होते, वो सलाहियत ही नहीं रखते जो कुछ उन्हें वालदैन बनाना चाहते हैं। हाँ, दूसरी कंडीशन ये भी हो सकती है कि अगर स्टूडेंट वो सलाहियत रखता है जो कुछ वालदैन उसे बनाना चाहते हैं, लेकिन स्टूडेंट वो बनना ही नहीं चाहता। यानी अगर स्टूडेंट में डॉक्टर बनने की सलाहियत है, टैलेंट मौजूद है, लेकिन वो बनना ही नहीं चाहता, तो ऐसी सूरत हाल को हम कहते हैं मिस्टेकन एम्बिशन। मिस्टेकन एम्बिशन, इसमें मामलात क्या है? The boy want to study one subject, but his parents compel him to study opposite. वालदैन स्टूडेंट एक सब्जेक्ट पढ़ना चाहता है, स्टूडेंट डॉक्टर बनना चाहता है, but parents compel him to opposite study opposite, जबकि वालदैन उसे इंजीनियर बनाना चाहते हैं, तो यानी वालदैन बच्चे की रजामंदी के खिलाफ जाते हैं, वालदैन बच्चे की ख्वाहिश के खिलाफ जाते हैं। तो नतीजा क्या निकलता है, इसका इफेक्ट क्या होता है? इसका इफेक्ट सीधा सीधा ये होता है, he finds no interest in that subject. उस तालिब इल्म को उस सब्जेक्ट में कोई दिलचस्पी ही नहीं रहती, वो तालिब इल्म उस सब्जेक्ट में कोई दिलचस्पी नहीं लेता। ना सिर्फ दिलचस्पी नहीं लेता बल्कि ही फील्स बोर्ड, वो बोरियत महसूस करता है, वो उकताहट महसूस करता है।
यानी जब वो उकताहट महसूस करता है, जब उसकी उसमें कोई दिलचस्पी नहीं होगी, तो वो उस स्टडी को टाइम नहीं दे सकेगा। जब वो कोशिश ही नहीं करेगा, नतीजतन वो क्या होगा? नाकाम होगा। तो इसमें लास्ट पॉइंट देखें, the entire the parents are at entire fault. और इसमें तमाम तर जिम्मेदारी, तमाम तर गलती किन की है? तमाम तर गलती वालिदैन की है, जो उसे मजबूर करते हैं। अच्छा, ये प्रॉब्लम तो ये हो गया कि बच्चा एक मजमून पढ़ना चाहता है, वालिदैन उसको दूसरी तरफ धकेल देते हैं, जिसकी वजह से वो उकताहट महसूस करता है, उसे उसमें बोरियत महसूस होती है, दिलचस्पी उसकी बाकी नहीं रहती। बेशक सारा कसूर वालिदैन का है, लेकिन इसका सल्यूशन क्या है? इसका सल्यूशन एक ही है, college authorities must ally with his work of advice. College authorities को अपनी जो वर्क ऑफ एडवाइस है, जो मशवरा देने का काम है, उससे आगाह रहना चाहिए। यानी वालदैन को एडवाइस करना चाहिए, स्टूडेंट को एडवाइस करना चाहिए, उसे मशवरा देना चाहिए, उसकी इंक्लिनेशन के मुताबिक, उसके रुझान के मुताबिक बच्चे को गाइड करना चाहिए, वालदैन को गाइड करना चाहिए, उसकी सलाहियत के मुताबिक बच्चे को मशवरा देना चाहिए। यानी जब कॉलेज अथॉरिटीज़ बच्चे को और उसके वालदैन को बच्चे की सलाहियत और उसके रुझानात के मुताबिक मशवरा देंगी तो यकीनन इस तरह के स्टूडेंट को नाकाम होने से बचाया जा सकता है। हाँ जी, अगली कैटेगरी है जी हमारी bright students, over confident students. Over confident bright students are over confident on their ability. Bright student वो होते हैं जिन्हें अपनी सलाहियत पर बहुत ज़्यादा नाज होता है, वो बहुत ज़्यादा मगरूर हो जाते हैं, वो बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं। ये वही स्टूडेंट होते हैं they pass the school exam with little efforts, क्योंकि इन्होंने स्कूल का इम्तिहान जो है वो ज़रा सी मेहनत करके पास किया होता है। यानी इन्होंने कुछ ज़्यादा मेहनत स्कूल में नहीं की होती और इन्हें मेहनत से ज़्यादा रिवार्ड मिल चुका होता है। अब इन्हें अपनी सलाहियत पर बहुत ज़्यादा नाज होता है, ये बहुत ज़्यादा फ़ख्र करते हैं, गरूर करते हैं और शायद समझ बैठते हैं कि ये उतनी ही मेहनत करके कॉलेज में भी पास हो जाएंगे, कॉलेज में भी उतने ही मार्क्स ले लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं होता और कॉलेज में ये स्टूडेंट नाकाम हो जाते हैं।
और एच ई हॉक्स कहता है कि ये टैलेंटेड स्टूडेंट होते हैं जिनकी पिकिंग पावर बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन इसके बावजूद ये नाकाम होते हैं। तो जब ये नाकाम होते हैं तो एच ई हॉक्स कहता है कि मुझे इन स्टूडेंट पर तरस आता है, काबिल रहम होते हैं ये। ये तो इनका मसला है कि ये ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, ज़रा सी मेहनत करके ये स्कूल में पास हो जाते हैं और वैसे ही ये कॉलेज में पास होने की कोशिश करते हैं, नतीजतन नाकाम हो जाते हैं। सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन एच ई हॉक्स कहता है we can only tell them, हम सिर्फ उन्हें बता सकते हैं, हम सिर्फ उन्हें उनके मसले के बारे में सजेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर इस आदत को, अगर इन ब्राइट स्टूडेंट ने नाकाम होने से बचना है तो इसमें it involves an entire change in attitude and habits. तो उसे अपना रवैया बदलना है, उसे अपनी आदत बदलनी है, और this can be done by the boy only. और ये काम सिर्फ वो लड़का ही कर सकता है, यानी उसकी जगह पे कोई दूसरा उसको ना तो मजबूर कर सकता है और ना ही कोई और उसकी मदद कर सकता है। दूसरा सिर्फ उसको बता सकता है, उसके मसले को हाईलाइट कर सकता है, लेकिन अपने रवैये में तब्दीली उस लड़के ने खुद लानी है, अपनी आदत को बेहतर उस लड़के ने खुद करना है।
फाइनेंशियल प्रेशर, फाइनेंशियल प्रेशर जो स्टूडेंट की नाकामी की वजह बन जाता है। एच ई हॉक्स के मुताबिक some poor parents compel their child to earn and learn at the same time. कुछ गरीब वालिदैन जिनके पास वसाइल नहीं होते, जिनके पास वसाइल की कमी होती है, वो अपने बच्चे को कॉलेज भेज तो देते हैं, वो अपने बच्चों को कॉलेज भेज तो देते हैं, लेकिन साथ ही उन्हें अपने अखराजात खुद बर्दाश्त करने का भी कह देते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट जब कॉलेज में दाखिल होते हैं तो कॉलेज में पढ़ने के साथ साथ, लर्निंग के साथ साथ उन्हें अर्निंग की फ़िक्र भी होती है। उस अर्निंग के लिए एच ई हॉक्स के मुताबिक वो मुख्तलिफ जगहों पर छः से आठ घंटे काम करते हैं, यानी आठ आठ घंटे वो रोज़ाना चौबीस घंटों में आठ घंटे जो है वो काम पर लगा देते हैं चंद सिक्के कमाने के लिए। क्या होता है, They waste their time, वो तलबा अपना वक्त ज़ाया कर देते हैं एंड स्पॉइल्स their health, और अपनी सेहत भी ख़राब कर बैठते हैं। एच ई हॉक्स के मुताबिक 24 घंटों में जो बच्चा 8 घंटे मुशक्क़त वाला काम करके आएगा, तो जब वो क्लास में बैठा होगा, तो क्लास में जब वो बैठा होगा तो वो फिजिकली और मेंटली फ्रेश नहीं होगा, उसकी लर्निंग कैपेसिटी जो है वो बहुत ज़्यादा लो होगी। क्यों? वो थका हुआ होगा, उसे क्लास के काम जो पिछले दिन उसको क्लास का काम असाइन किया गया होगा वो उसने किया नहीं होगा, तो वो क्लास में एक तो छुप कर बैठेगा और दूसरा वो सीखने की जो उसकी सलाहियत है वो कम होगी, वो अपने आप को कमज़ोर समझने लगेगा और नतीजा क्या होगा, ऐसा स्टूडेंट नाकाम हो जाएगा। यानी लर्निंग के साथ साथ अर्निंग तो करेगा, लेकिन ना तो अर्निंग काम की होगी और ना ही लर्निंग काम की होगी। ऐसा नहीं है कि वो जहाँ पे 8 घंटे काम करता है तो वहाँ पे कुछ बहुत अच्छा जो है वो सैलरी पैकेज लेता है, तो एज अ स्टूडेंट उसको बहुत कम उजरत दी जाती है, काम उससे ज़्यादा लिया जाता है, लेकिन उसकी उजरत, उसकी सैलरी, उसकी तनख्वाह जो है वो उसके काम के मुताबिक नहीं होती। अब नतीजा क्या होता है, वो वक्त भी ज़ाया करता है, सेहत भी ज़ाया करता है और हासिल क्या करता है, poor education and poor salary. और रिवार्ड जो पुअर रिवार्ड है, पुअर एजुकेशन है। अब पुअर रिवार्ड मिलता है उसे और पुअर उसकी एजुकेशन होती है, वो अखराजात तो पूरे कर लेता है जैसे कैसे करके, लेकिन एट the end वो कॉलेज में नाकाम हो जाता है। और इवन के बाज़ औक़ात इन स्टूडेंट को एच ई हॉक्स के मुताबिक अपने अखराजात पूरे करने के लिए खून तक बेचना पड़ता है। Some student go through blood transfusion, यानी वो अपना खून बेचते हैं, पैसों के बदले अपना खून बेचते हैं, और खून बेचने की वजह से भी बाज़ औक़ात वो अपनी सेहत खो बैठते हैं। सल्यूशन क्या बताया है, कहता है government and college authorities must award them stipends and scholarships. College authorities को चाहिए और गवर्नमेंट को चाहिए कि इन तलबा को स्कॉलरशिप्स दे ताकि वो आठ आठ घंटों काम करने से बच जाएं, ताकि वो अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दे सकें, ताकि वो भी कामयाब हो सकें, ताकि वो भी पुअर एजुकेशन से बच सकें, अच्छी एजुकेशन हासिल करें ताकि आने वाले वक्त में जब वो कहीं मुलाजमत करें तो उन्हें अच्छा रिवार्ड मिले। एच ई हॉक्स ने यहाँ पे पेरेंट्स को भी क्रिटिसाइज़ किया है कि वो स्टूडेंट बच्चे वालदैन की वजह से इस दुनिया में आते हैं तो वो उनकी पढ़ाई के ज़िम्मेदार भी हैं।
जी नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, नेक्स्ट क्लासेस ऑफ स्टूडेंट है poor physical and mental health of student, यानी वो स्टूडेंट जो फिजिकली और मेंटली फिट नहीं होते। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है फर्स्ट पॉइंट पे अगर आप देखें तो student suffer from different diseases without having knowledge. Student मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होते हैं जिसका उन्हें इल्म तक नहीं होता। यानी स्टूडेंट फिजिकली और मेंटली बाज़ औक़ात वो फिट नहीं होता, लेकिन इस बात का उसे पता नहीं होता। वो अपने आप को सेहतमंद तसव्वुर करता है और सेहतमंद तसव्वुर करते हुए वो काम करने की कोशिश करता है, लेकिन हकीकत ये है कि वो किसी ना किसी बीमारी में मुब्तला होता है जो डायग्नोज नहीं हो पाती, जिसका उसे इल्म नहीं हो पाता। एच ई हॉक्स ने डिफरेंट डिसीजेस बताई हैं जिनमें स्टूडेंट मुब्तला होता है और उसे उन बीमारियों का पता नहीं होता। नंबर टू पे आप देखें तो वो बीमारियां मैंने मेंशन की हैं जिनका जिक्र एच ई हॉक्स ने किया है। Tuberculosis, bad tonsils, sleeping sickness, poor digestion, nervous and mental diseases. यानी ये वो डिसीजेज हैं जिनमें बाज़ औकात स्टूडेंट मुब्तला होता है लेकिन उसे इस बात का इल्म नहीं होता और ये बीमारियां उसकी कारकर्दगी को बहुत ज़्यादा मुतासर करती हैं। और यही मसला है कि लास्ट पॉइंट आप देखेंगे तो पता चलेगा कि the try hard, student पूरी कोशिश करता है but can't pay full attention, लेकिन वो पूरी तवज्जो नहीं दे पाता।
अब वो मेहनत तो करता है लेकिन वो पास नहीं हो पाता, और उसके पास ना होने की बड़ी वजह उसकी पुअर हेल्थ है। यानी वो कोशिश तो करता है लेकिन जो उसकी हेल्थ है वो उसे प्रॉपर काम करने नहीं देती और नतीजतन वो नाकाम हो जाता है। एच ई हॉक्स ने इसका सोल्यूशन क्या बताया है? एच ई हॉक्स कहता है college authorities, college must have a medical officer, college में मेडिकल ऑफिसर होना चाहिए एंड प्रॉपर हेल्थ सर्विसेज, और कॉलेज में हेल्थ सर्विसेज प्रॉपर होनी चाहिए। प्रॉपर हेल्थ सर्विसेज हो, मेडिकल ऑफिसर हो। तो दूसरे पॉइंट में लिखा है कि स्टूडेंट का रेगुलर इंटरवल के बाद मेडिकल एग्जामिनेशन करवाया जाए, यानी कॉलेज जो है स्टूडेंट का रेगुलर इंटरवल के बाद मेडिकल एग्जामिनेशन करवाए। यानी जो मेडिकल ऑफिसर होगा उसका काम ही ये होगा कि उसने रेगुलर इंटरवल के बाद स्टूडेंट का मेडिकल एग्जामिनेशन करना है, वो एग्जामिनेशन करे ताकि जो स्टूडेंट किसी भी बीमारी में अगर मुब्तला हो तो उसको बर वक्त ट्रीट किया जा सके और उसे नाकाम होने से बचाया जा सके। इस सिलसिले में टीचर्स का और मेडिकल ऑफिसर का आपस में कोऑपरेशन भी ज़रूर होना चाहिए। यानी अगर टीचर कुछ समझता है कि स्टूडेंट अपनी अहलियत के मुताबिक काम नहीं कर पा रहा तो उन्हें ज़रूर मेडिकल ऑफिसर से इस हवाले से बात करनी चाहिए और उस स्टूडेंट का मेडिकल एग्जामिनेशन करवाने का कहना चाहिए ताकि उस स्टूडेंट की बर वक्त काम ना करने की जो वजह है सामने आ सके।
The place of sports in college, H E Hawks कहता है कि कॉलेज में स्टूडेंट को स्पोर्ट्स को एक एक्सरसाइज समझना चाहिए और एक एक्सरसाइज के तौर पर खेल कूद करनी चाहिए और इसमें बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन होना चाहिए। बाज़ औक़ात कुछ स्टूडेंट खेल कूद में ज़्यादा दिलचस्पी लेना शुरू कर देते हैं पढ़ाई की निस्बत, यानी एक्सरसाइज से हटकर उस खेल को वो अपना पैशन बना लेते हैं।
तो एच ई हॉक्स कहता है जब वो खेल को अपना पैशन बना लेते हैं तो वो पढ़ाई में कमज़ोर हो जाते हैं और नतीजा क्या निकलता है, वो कॉलेज में नाकाम हो जाते हैं। तो एच ई हॉक्स कहता है तो ऐसे स्टूडेंट का सल्यूशन यही है, ऐसे स्टूडेंट को नाकाम होने से बचाने का हल यही है, बचाने का तरीका यही है कि वो स्टूडेंट खुद कॉलेज छोड़ दे और अपनी तमाम तर एनर्जीज जो हैं वो उस स्पोर्ट्स के लिए वक्फ करें, प्रोफेशनल प्लेयर बन जाएं और अपना नाम उस खेल में बनाएं। तो एच ई हॉक्स ने स्टूडेंट को मशवरा दिया है कि जो स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं तो वो कॉलेज को छोड़ दें, वो पढ़ाई को छोड़ दें और प्रोफेशनल प्लेयर बनने के लिए कोशिश करना शुरू कर दें।
जी नेक्स्ट है जी हमारी क्लास स्टूडेंट की जो मेहनत नहीं करती, ये कोशिश ही नहीं करते और नाकाम हो जाते हैं। प्रॉब्लम क्या है? एच ई हॉक्स कहता है they have no serious aim in life, उनका जिंदगी में कोई खास मकसद नहीं होता। They join college just for fun and enjoyment, और वो कॉलेज में फन और इंजॉयमेंट के लिए आते हैं। जब कॉलेज में आके वो फन करेंगे, एंजॉयमेंट हासिल करने की कोशिश करेंगे, एंजॉय करने की कोशिश करेंगे, नतीजा क्या निकलेगा? They pollute the atmosphere, they pollute the college atmosphere, वो कॉलेज की एटमॉस्फेयर को खराब करेंगे। एंड मिसलीड अदर स्टूडेंट्स, और दूसरे स्टूडेंट को भी खराब करेंगे। तो प्रॉब्लम क्या है? इनका अपना जिंदगी कोई मकसद नहीं है और कॉलेज में आते हैं तो फन के लिए आते हैं और नतीजा क्या होता है कि कॉलेज के दूसरे स्टूडेंट को भी डिस्टर्ब करते हैं और उनको भी खराब करते हैं। एच ई हॉक्स कहता है they should not be allowed to stay in college. H E Hawks कहता है ऐसे स्टूडेंट को कॉलेज में रहने की इजाजत नहीं होनी चाहिए। यानी एच ई हॉक्स ने साफ कह दिया कि ऐसे स्टूडेंट को फिल फोर कॉलेज से निकाल देना चाहिए। और दूसरा पॉइंट है, कहता है they should be left at the mercy of the cruel world, cruel society. College से क्यों निकाल देना चाहिए? कहते हैं इन लोगों को जिनका कोई मकसद नहीं है, जो कॉलेज को फ़न समझते हैं, उनको समझाने के लिए, उनको राह रास्त पर लाने के लिए कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन को कोशिश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इनको समझाना एच ई हॉक्स के नज़दीक बेकार है, क्योंकि इनको समझाने से नतीजा क्या निकलेगा ये शायद खुद तो ना समझे, लेकिन औरों को भी ये ख़राब करने का बायस बन जाते हैं। तो इनको समझाने के लिए इनको जालिम दुनिया के सामने भेज देना चाहिए, जालिम सोसाइटी के सामने भेज देना चाहिए, ताकि ये ज़िंदगी के सबक जो है कॉलेज से नहीं बल्कि जालिम सोसाइटी से सीखें। जालिम सोसाइटी इन्हें असल सबक सिखा सकती है, ये वहीं से असल सबक सीख सकते हैं।